हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Massiveskill Mechanical में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बहुत ही अलग तरह का वीडियो लेके आया हूं आप लोगों के लिए। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज़ इस पूरे वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आप पूरे मेरे वीडियो को बनाने के कॉन्सेप्ट को आप समझ सकें। तो देखिए, आज के इस वीडियो में मैं क्या करूँगा, तो मैं आपको एक प्रोडक्शन टेक इंजीनियरिंग में या प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में एक टॉपिक है आपका Welding. तो पहले मैं Welding के बारे में आपको थोड़ा थ्योरी समझाऊंगा, उसके बाद हम कुछ ऑब्जेक्टिव को डिस्कस करेंगे। तो Welding आपका किसका टॉपिक है, तो वो आपका Mechanical Engineering का है। और इसमें जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो आपको RRB JE के इस पेपर में आ चुका है और SSC JE के भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, तो फिर चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे थ्योरी में। तो थ्योरी में क्या होता है, सबसे पहले Welding क्या होता है, Welding की डेफिनेशन क्या है। तो Welding बेसिकली क्या है, तो it is a process of joining two metal similar और dissimilar by fusion with और without use of filler metal and pressure. तो देखिए, बेसिकली Welding जो है ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपका दो अलग अलग सिमिलर बोलने से दो सेम कास्ट के या cast iron to cast iron या स्टील टू स्टील या डिसिमिलर, यानी कि एक कास्ट आयरन रहेगा एक आपका स्टील रहेगा। तो इस तरह के प्रोसेस को आप बाय फ्यूजन या with use of filler metal या प्रेशर किसी के भी मदद से अगर आप उसको ज्वाइन करते हैं तो वो Welding कहलाता है। अभी Welding को करने का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि Welding जो है आपका सेम सेम ग्रेड में मटेरियल में और डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल में भी कर सकते हैं, और इसका Welding का जॉइंट जो होता है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो ये इसका एडवांटेज हो गया। डिसएडवांटेज देखेंगे तो इसका इनिशियल सेटअप जो है काफ़ी हाई होता है और highly skilled person is required, यानी कि जो आपको जो वेल्डर चाहिए वो बहुत ही ट्रेंड होना चाहिए, क्योंकि इसमें Welding में थोड़ी सी भी गलती आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर सकती है। तो ये हो गई Welding के डिसएडवांटेज की। और उससे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये जो है काफ़ी कॉस्टली भी होता है। इसमें जो है आपका वेल्डिंग मशीन में Welding करने के लिए आपको काफ़ी पैसा खर्च करना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। एक और इंपॉर्टेंट टर्म आता है कि वेल्डेबिलिटी। वेल्डेबिलिटी क्या होता है, तो the ability of a material to weld a metal, weld a material. तो किसी भी मटेरियल को Welding करने की जो प्रोसेस या एबिलिटी होती है उसको उसका वेल्डेबिलिटी बोला जाता है। अगला ये देखिए, तो types of Welding देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले क्या होता है, तो सॉलिड स्टेट Welding. तो सॉलिड स्टेट Welding का मतलब वो Welding जिसमें आपका फिलर मटेरियल को यूज़ नहीं किया जाता है। तो वो कौन कौन सा है, forge welding, friction welding, diffusion welding, cold welding, explosion welding, ultrasonic welding या प्रेशर Welding. ये सारा जो देख रहे हैं आप, ये सारी क्या है, तो ये सॉलिड स्टेट Welding है। मतलब क्या है कि इसमें इस सारे Welding में जो आपका मटेरियल होता है वो आपका क्या होता है, तो वो मेल्ट नहीं होता है। ठीक है, वो मेल्ट नहीं होता, इसीलिए उसको सॉलिड स्टेट Welding बोला जाता है। उसके बाद आता है लिक्विड स्टेट Welding. एक सॉलिड स्टेट हो गया, लिक्विड स्टेट। लिक्विड स्टेट मतलब फ्यूजन Welding. फ्यूजन का मतलब ये होता है कि मेटल को आप मेल्ट करके एक फ्यूजन टेम्परेचर, यानी कि ऐसा टेम्परेचर जिसमें कि वो मेटल बह सके, उस टेम्परेचर पे ले आते हैं, तो उसको Welding को फ्यूजन Welding बोलते हैं। अगला Welding आता है, इंपॉर्टेंट टाइप है वो रेजिस्टेंस Welding. रेजिस्टेंस Welding मतलब ऐसा Welding जिसमें आपका इलेक्ट्रिक करंट का यूज़ किया जाता है। तो वो कौन कौन सा है, तो देखिए वो आपका है स्पॉट Welding हो गया, सीम Welding हो गया, प्रोजेक्शन Welding हो गया, upset butt welding, flash butt welding और आपका परकशन Welding. तो देखिए ये इसमें से आपका यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता है, इन तीनों से क्वेश्चन नहीं आता है। क्वेश्चन आपका नीचे तीन आता है कि स्पॉट Welding में जो आपका जो इलेक्ट्रोड होता है वो कौन से मटेरियल का बना होता है, तो वो आपका किसका होता है, तो वो आपका कॉपर का बना रहता है। कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है। सीम Welding को क्या बोलते हैं, तो सीम Welding आपका कंटिन्यूअस स्पॉट Welding है। और प्रोजेक्शन Welding क्या है, तो वो आपका मल्टी स्पॉट Welding है। इससे क्वेश्चन एग्जाम में डायरेक्ट आते हैं। अभी देखिए आगे देखते हैं, एक और Welding आता है आपका, वो होता है केमिकल रिएक्शन। तो केमिकल रिएक्शन मतलब जिसमें कि आप केमिकल यूज़ करते हैं, जैसे कि थर्मिट Welding और गैस Welding. गैस Welding मतलब ऑक्सी एसिटिलीन, मतलब कि एक ऑक्सीजन और एक आपका एसिटिलीन, इन दोनों का यूज़ करके आप Welding को करते हैं। थर्मिट Welding में बेसिकली कौन सा Welding करते हैं, तो थर्मिट Welding में हम एक एल्यूमिनियम ऑक्साइड यूज़ करते हैं और एक आपका आयरन ऑक्साइड यूज़ करते हैं। ठीक है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और आयरन ऑक्साइड यूज़ करते हैं इस किसमें, थर्मिट Welding में। उसके बाद आता है आपका आर्क Welding. तो आर्क Welding में क्या है, सबमर्ज आर्क Welding, जिसको कि हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, तो शॉर्ट में हम SAW welding बोलते हैं। उसके बाद में शील्डेड मेटल आर्क Welding, जिसमें कि आपका टिग Welding और मिग Welding आता है। अभी टिग Welding का एप्लीकेशन क्या है, तो टिग Welding जो है आपका बेसिकली क्या है, तो वो आपका नॉन कंज्यूमेबल Welding आता है और इसका जो यूज़ करते हैं वो हम एरोस्पेस में, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में और एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के एलॉयज़ में किया जाता है। मिग Welding क्या होता है, तो मेटल इनर्ट गैस Welding होता है। इसका एप्लीकेशन क्या है, तो used in welding of copper and nickel alloys in automobile and aircraft industry, stainless steel, aluminium and magnesium. अगला देखिए तो सॉलिड एंड लिक्विड Welding, तो इसका कहाँ कहाँ यूज़ है, तो use of filler material is different from base material. देखिए एक चीज़ आता है, आपने जरूर देखा होगा सोल्डरिंग, ब्रेजिंग। तो देखिए सोल्डरिंग और ब्रेजिंग से रिलेटेड भी थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ। तो देखिए आपका जो सोल्डरिंग होता है वो कब होता है, तो इसमें जो फिलर मटेरियल यूज़ होता है वो आपका 420 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर से बिलो रहेगा तो वो आपका सोल्डरिंग है, और अगर 420 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर रहेगा तो वो आपका ब्रेजिंग है। अब चलिए हम कुछ ये हम थ्योरी देख लिया जल्दी जल्दी से। अभी हम थोड़ा आराम से इसके इंपॉर्टेंट MCQ यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो है मैंने पहले बता चुका हूँ आपको, SSC के एग्जाम में आ चुका है, तो पूरे का पूरा क्वेश्चन को एंड तक देखिए। तो पहला क्वेश्चन है कि filler metal is used in spot welding, seam welding, gas welding या सीम Welding. तो सीम Welding दो बार आ गया है, तो स्पॉट सीम जो है दोनों आपका क्या है, तो वो आपका रेजिस्टेंस Welding का पार्ट है। तो फिलर मेटल जो है वो किस में यूज़ होता है, तो वो आपका गैस Welding में यूज़ होता है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 2 है कि which of the following welding process use non consumable electrode. देखिए जो आपका टिग और मिग में बेसिक डिफरेंस यही है कि एक आपका नॉन कंज्यूमेबल है, जो आपका नॉन कंज्यूमेबल है वो है आपका टिग Welding, और जो आपका कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है वो है आपका मिग Welding, यानी कि metal inert gas arc welding, tungsten inert gas arc welding.
अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है कि electrode used in TIG welding, यानी कि टिग Welding में जो आपका इलेक्ट्रोड यूज होता है वो कौन सा रहता है? कॉपर रहता है, टंगस्टन रहता है, एल्यूमिनियम रहता है या कास्ट आयरन रहता है। तो टिग Welding में जो आपका इलेक्ट्रोड यूज़ होता है वो आपका कॉपर का बना हुआ होता है। अगले क्वेश्चन में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है कि projection welding is a multi spot welding, continuous spot welding, submerge arc welding या यूज टू फॉर्म मैश। तो देखिए आपका प्रोजेक्शन Welding जो किसके अंदर में आता है, तो वो आपका रेजिस्टेंस Welding के अंदर में आता है। और इसके अंदर में जो प्रोजेक्शन Welding का मतलब हो गया आपका मल्टी स्पॉट Welding. और अगर मैं बात करूँ कंटिन्यूस स्पॉट Welding की तो उसका मतलब क्या है, तो कंटिन्यूस स्पॉट Welding को क्या बोलते हैं, तो हम उसको सीम Welding बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 है कि in thermit welding aluminium and iron oxide are mixed in the proportion of 1:3, 3:1, 1:1 या 1:2। तो थर्मिट Welding में जो आपका एल्यूमिनियम होता है वो आपका 1 होता है और आयरन ऑक्साइड आपका 3 होता है, मतलब A is a correct answer. Question number 6 में चलते हैं कि the commonly used flux for brazing is slag, borax, lead या कैल्शियम क्लोराइड। तो जो कॉमनली यूज होता है आपका फ्लक्स जो किस में, तो ब्रेजिंग में, तो वो होता है आपका बोरैक्स। तो B is a correct answer. Borax किस में यूज होता है, तो एज अ फ्लक्स हम यूज़ करते हैं ब्रेजिंग में। क्वेश्चन नंबर 7 में चलते हैं कि solid state welding is a gas welding, arc welding, thermite welding या फोर्ज Welding. तो सॉलिड स्टेट Welding वो Welding होता है जो कि आपका फोर्ज Welding के अंदर आता है। सॉलिड स्टेट Welding का मतलब होता है कि जो कि जिसमें जो आपका जो मेटल है या जो Welding जिसका करना है वो आपका मेल्ट नहीं हो रहा है। तो फोर्ज Welding में किसका यूज़ करते हैं, तो हम इसमें हैमर का यूज़ करते हैं, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 में चलते हैं कि which category belong to spot welding, projection welding and seam welding, electric resistance welding, forge welding, arc welding या थर्मिट Welding. तो मैं पहले ही बताया था आपको ये सारा Welding जो है किसके अंदर आता है, तो वो आपका रेजिस्टेंस Welding आता है। और रेजिस्टेंस Welding किसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं, तो ERW welding बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर 9 है कि the bonding of rubber sheet with a metal is done by welding, high frequency dielectric heating, induction welding या एडहेसिव Welding. तो देखिए bonding of rubber sheet with metal, यानी कि रबर का जो शीट होता है उसको अगर आप मेटल से बॉन्डिंग करेंगे तो उसके लिए किसका यूज़ करेंगे, तो उसके लिए हम एडहेसिव Welding का यूज़ करेंगे। तो D is a correct answer. Question number 10 में चलते हैं कि in which welding pre heating is essential, यानी कि ऐसा कौन सा Welding है जिसमें कि आपको प्री हीटिंग जो है काफ़ी ज़्यादा इसेंशियल या काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। High speed steel, stainless steel, cast iron या जर्मन सिल्वर। तो चार ऑप्शन है, राइट आंसर आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें। और एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि जो थ्योरी वाला सेक्शन जो मैंने अभी ऐड किया इसमें, तो आपको ये थ्योरी वाला सेक्शन कैसा लगा ये आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही Welding के रिलेटेड आगे और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं Mechanical Engineering में, मैं एक एक टॉपिक को धीरे धीरे पकड़ के पूरा डेप्थ में जाऊँ, अगर आप चाहते हैं मैं इस तरीके से भी पढ़ाऊँ तो आप मुझे।